चलो, Akhilesh Yadav जी का इच्छा तो पूरी हो गई, कम से कम ठाकुरों के एनकाउंटर करके उनकी इच्छा की पूर्ति तो हो गई। ठाकुर का भी एनकाउंटर हो गया। जिसके पास 35-40 केस है उनका एनकाउंटर नहीं हो रहा, जिसके पास 1-2 केस है उनका एनकाउंटर किया जा रहा है।
देखिए, सरकार जाति देख करके काम नहीं करती है, अपराधी देख करके। अगर अपराधी है, अपराध किया है तो उसके खिलाफ कार्रवाई हुई है।
इसलिए योगी सरकार 7 साल से चिल्ला रही है कि अपराधी प्रदेश छोड़ गए, प्रदेश छोड़ गए, लेकिन सबसे ज्यादा खुलेआम दिन दहाड़े डकैती इन्हीं की सरकार से शुरू हुई है।
सर, Mangesh Yadav का एनकाउंटर हो गया, उसके लिए हम लोगों को बहुत डर लग रहा है कि हाँ हमारे भाई का भी एनकाउंटर ना कर दिया जाए, इससे हम लोगों को दहशत बनी हुई है।
यूपी पुलिस के एनकाउंटर में मारे गए Anuj Pratap Singh की बहन ने 9 सितंबर को आज तक से हुई बातचीत में कहा था कि उन्हें डर है मंगेश की तरह अनुज का भी एनकाउंटर हो सकता है। इसी के 14 दिन बाद 23 सितंबर की सुबह तकरीबन 4 बजे यूपी एसटीएफ और स्थानीय पुलिस के साथ हुई मुठभेड़ में अनुज को गोली लगी और अस्पताल में इलाज के दौरान उसकी मौत हो गई। अनुज सुल्तानपुर में हुई 1.5 करोड़ की डकैती में आरोपी था। इस केस से होने वाला ये दूसरा एनकाउंटर है। इससे पहले 5 सितंबर को Mangesh Yadav का एनकाउंटर हुआ था। अनुज पर 1 लाख का इनाम था। अनुज का एनकाउंटर उन्नाव के अचलगंज में हुआ है। एनकाउंटर की जानकारी देते हुए उन्नाव के एसपी दीपक भूकर ने बताया कि मौके से 2 पिस्टल, कारतूस और एक बैग मिला है। बैग में चांदी की ज्वेलरी भी बताई जा रही है।
आज दिनांक 23/9/24 को अचलगंज थाना क्षेत्र जनपद उन्नाव में लखनऊ एसटीएफ टीम व बदमाशों के बीच में मुठभेड़ हुई है। इस मुठभेड़ में एक बदमाश घायल हुआ व दूसरा बदमाश जो है मौके का फायदा उठाकर भाग गया। जो घायल अभियुक्त था उसको प्रथम उपचार हेतु सीएचसी ले जाया गया। उसके बाद उसको जिला अस्पताल रेफर किया गया, जहां डॉक्टर्स के द्वारा उसको मृत घोषित किया गया। इस बदमाश की पहचान जो है वो Anuj Pratap Singh सन ऑफ धर्मराज सिंह जनपद अमेठी से हुई है। यह बदमाश 1 लाख का इनामी अपराधी था। वह सुल्तानपुर में हुई डकैती की घटना में वांछित चल रहा था। इस बदमाश के विरुद्ध पहले भी आपराधिक मुकदमे दर्ज हैं और जो मौके से है उसमें 2 पिस्टल, 7 खोखा कारतूस, 3 जिंदा कारतूस तथा एक बैग बरामद हुआ है, जिसमें चांदी की जो ज्वेलरी है वो मौजूद थी और मौके से ही एक मोटरसाइकिल पैशन प्रो बरामद हुई है। इसमें अचलगंज पुलिस के द्वारा अग्रिम वैधानिक कार्रवाई की जा रही है।
पुलिस के मुताबिक अनुज 28 सितंबर को ही डकैती के बाद से ही फरार था। हालांकि अनुज की बहन का कहना है कि अनुज 28 सितंबर के दिन सूरत में था।
सर नहीं लग रहा है कि इस बार इन्वॉल्व है, क्योंकि उनसे सर बात होती थी, बात हुई भी है 28 तारीख को 10:30 बजे रात में हमारे भाई की हमसे बात हुई है, तब तक वो सूरत में ही थे।
अनुज की बहन का कहना है कि 28 सितंबर के ही दिन पापा को पुलिस लेकर गई थी। वो बीमार थे, उन्हें पुलिस ने कहां रखा हमें इसकी भी कोई जानकारी नहीं दी गई।
सर वो पढ़ाई करते थे, और उनका बीए फाइनल हो गया था, एसएससी की प्रिपरेशन करते थे और उनके जो फ्रेंड थे कुछ काम से उन्हें घूमने के लिए बाहर लेकर गए थे सूरत। फिर वहाँ पता चला कि हाँ कोई डकैती का केस हुआ है। उसी के सिलसिले में उनकी तारीख चल रही थी और वो तारीख पे ही गए हुए थे। उनसे डेली बात होती थी। वो सूरत में तारीख के लिए गए थे और 29 तारीख को यहाँ की पुलिस, मोहनगंज की पुलिस हमारे पापा को लेके गई है और हमारी माँ भी नहीं है। 3 साल पहले हमारी माँ की डेथ हो गई है। हम लोगों के सिर्फ पापा ही सहारे थे और पापा को भी वो लोग लेकर गए हैं और कोई इन्फॉर्मेशन नहीं दे रहे हैं कि हाँ उनसे बात हो, ना हम लोगों की उनसे बात हो पा रही है, ना पापा को पता है कि हम लोग ठीक हैं या नहीं।
अनुज के एनकाउंटर पर उसके पिता धर्मराज सिंह की भी प्रतिक्रिया आई है। उन्होंने कहा, अब Akhilesh Yadav जी को शांति मिल जाएगी, अब एक ठाकुर का भी एनकाउंटर हो गया है।
चलो, Akhilesh Yadav जी का इच्छा तो पूरी हो गई, कम से कम ठाकुरों के एनकाउंटर करके उनकी इच्छा की पूर्ति तो हो गई। ठाकुर का भी एनकाउंटर हो गया। जिसके पास 35-40 केस है उनका एनकाउंटर नहीं हो रहा, जिसके पास 1-2 केस है उनका एनकाउंटर किया जा रहा है। सरकार की मर्जी है, जो मर्जी हो सरकार कराए।
आपको बताते चलें कि 28 अगस्त को सुल्तानपुर के मेजरगंज एरिया में सराफा कारोबारी भरत सोनी की दुकान में चोरी हुई थी। 14 नकाबपोशों ने बंदूकों के दम पर 1.5 करोड़ की लूट की थी। घटना के अगले ही दिन 29 अगस्त को इनके गैंग के सरगना विपिन सिंह ने रायबरेली कोर्ट में सरेंडर कर दिया था। विपिन ने उस वक्त कहा था कि उसे डर है कि पुलिस उसका एनकाउंटर कर सकती है। इसके बाद पुलिस ने 3 सितंबर को सुल्तानपुर कोतवाली क्षेत्र में डकैती के आरोपी पुष्पेंद्र सिंह, त्रिभुवन कोरी और सचिन सिंह को पुलिस के साथ हुई मुठभेड़ के बाद गिरफ्तार कर लिया था। 2 दिन बाद 5 सितंबर को Mangesh Yadav का एनकाउंटर हुआ। 11 सितंबर को पुलिस ने आरोपी विवेक सिंह, विनय शुक्ला, अरविंद यादव और दुर्गेश सिंह को गिरफ्तार किया। यूपी पुलिस के मुताबिक सुल्तानपुर में ज्वेलरी शॉप को लूटने के लिए 5 बदमाश शॉप के अंदर घुसे थे। अंकित यादव, अरबाज, Mangesh Yadav, Anuj Pratap Singh और फुरकान। मंगेश के एनकाउंटर के बाद यूपी एसटीएफ पर कई सवाल उठाए गए। Akhilesh Yadav ने तब कहा था कि मंगेश की जाति देखकर उनका एनकाउंटर किया गया है। अनुज के एनकाउंटर के बाद भी माहौल कुछ वैसा ही बन रहा है। बीजेपी की ओर से कहा जा रहा है कि सरकार जाति देखकर कार्रवाई नहीं करती।
देखिए, सरकार जाति देख करके काम नहीं करती है, अपराधी देख करके। अगर अपराधी है, अपराध किया है तो उसके खिलाफ कार्रवाई हुई है। अगर वो जाति की बात करते हैं तो हमको तो उन लोगों की बात पर हंसी आती है। 67 मुसलमान अपराधी, 20 ब्राह्मण, 19 राजपूत, 17 जाट गुजर, 16 यादव, 24 अति पिछड़ा और 26 अन्य लोग मारे गए जो अपराधी प्रवृत्ति के थे। तो फिर Mangesh Yadav पे ही चर्चा क्यों? सभी लोगों पे चर्चा करनी चाहिए। एक जाति पे चर्चा करने का मतलब जाति को बढ़ावा देना, कि अपनी जाति की चर्चा करके अपनी जाति को लामबंद करने की बात है, और कोई बात नहीं।
इससे इतर Samajwadi Party के प्रवक्ता उदयवीर सिंह का कहना है कि पुलिस ऐसी कार्रवाई कर सिर्फ परसेप्शन बनाती है।
जितने भी क्राइम के जानकार हैं, चाहे वो पत्रकार हों, चाहे पुलिस वाले हों, चाहे रिटायर्ड पुलिस वाले हों, सब जानते हैं किसी भी घटना के जब मुख्य अभियुक्त सरेंडर बोल देते हैं तो उनके चेले चपाटे भी उसी साथ सरेंडर बोल देते हैं। जब गैंग लीडर 40-40 मुकदमों का दुर्भाग्यपूर्ण अनुभव रखने वाले लोग सरेंडर करके पुलिस के साथ जेल में चले जाएं तो एक दो मुकदमे वालों की हैसियत नहीं होती खड़े रहने की। या तो वो दूर भाग जाते हैं या तो अपने गुरुओं के साथ सरेंडर कर देते हैं। ये 40 किलोमीटर की रेंज में पिछले 20 दिन से सब मरने के लिए घूम रहे हैं। ये लीपा पोती की घटनाएं हैं। पुलिस के जानकार सब बताते हैं कि ऐसी घटनाएं कवर अप के लिए की जाती हैं, परसेप्शन और संदेश मेंटेन किए जाते हैं और परसेप्शन और संदेश ही मेंटेन हो रहा है, लॉ एंड ऑर्डर पर काम नहीं हो रहा। इसलिए योगी सरकार 7 साल से चिल्ला रही है कि अपराधी प्रदेश छोड़ गए, प्रदेश छोड़ गए, लेकिन सबसे ज्यादा खुलेआम दिन दहाड़े डकैती इन्हीं की सरकार से शुरू हुई है।
Akhilesh Yadav का कहना है कि भारतीय जनता पार्टी चुनाव हारने के बाद सिर्फ यादव और मुसलमानों को टारगेट कर रही है।
बड़े पैमाने पर टांग में गोली लगी है या हाथ में गोली लगी है, इसका नाम दिया है हाफ इनकाउंटर या टांग पे गोली वाला इनकाउंटर। ये जितने भी टांग पर गोली वाले इनकाउंटर हैं, ये सब फर्जी इनकाउंटर हैं। ये सरकार की नीयत साफ नहीं है, सरकार की नीयत कभी साफ नहीं हुई है। सरकार चुनाव हारने के बाद और खासकर भारतीय जनता पार्टी चुनाव हारने के बाद केवल यादव और मुसलमान पर नजर मार रही है।
ये तो हुई राजनीतिक प्रतिक्रिया, बाकी पुलिस जांच कर रही है। अनुज के पिता का कहना है कि अनुज निर्दोष है, वो डकैती के वक्त सूरत में था, उस पर सिर्फ एक दो मुकदमे ही चल रहे थे। हालांकि पुलिस का कहना है कि डकैती के सीसीटीवी फुटेज में अनुज साफ नजर आ रहा है। पुलिस अनुज के पास से मिली बाइक की भी जांच कर रही है। इस वीडियो में इतना ही। इस मामले में आगे जो भी अपडेट आएगा हम आप तक वो भी ज़रूर पहुंचाएंगे। इस स्टोरी के लिए हमें इनपुट उपलब्ध कराया है आज तक के सहयोगी संतोष शर्मा ने और खबर लिखी है हमारे साथी रजत पांडे ने। उत्तर प्रदेश से जुड़ी बाकी खबरों के लिए देखते रहिए Lallantop UP. शुक्रिया।